नमस्कार, आप देख रहे हैं pg news, मैं प्रवीण आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वक्त मेरी मौजूदगी मऊ के घोसी में है और लगातार घोसी में चुनावी सरगर्मियां जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं। ऐसे में मेरे साथ क्या नाम हो सर आपका?
रमेश सिंह चौहान, सुहेलदेव स्वाभिमान पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष हूँ।
तो क्या लग रहा है कि दारा सिंह चौहान जो हैं यहाँ पर चुनाव हार जाएंगे कि या जीत जाएंगे?
अरे दारा सिंह चौहान कोसों दूर हैं, वो दिल्ली का अंतर हो गया है।
हाँ,
आज के डेट में, आज का जो डेट है, आज का जो है एक रिपोर्ट है, वो ये घोसी और दिल्ली इतना अंतर पड़ेगा, इतना अंतर से चुनाव वो हारेंगे और यहाँ का लाल श्री जो है sudhakarsingh जीत कर जाएंगे।
क्या ऐसी सपा पार्टी में क्या ऐसी कमी नज़र आई कि जो वो सपा पार्टी को छोड़कर बीजेपी ज्वाइन कर लेते हैं?
कौन?
दारा सिंह चौहान।
दारा सिंह चौहान हमेशा जो है मलाई काटने वाले हैं। दारा सिंह चौहान कोई काम ही नहीं किए। यहाँ के जो है संसद रहे तभी भी कुछ नहीं किए, फिर उसके बाद जो है विधायक रहे तभी भी कुछ नहीं किए। उनको केवल खाली बस मलाई काटना है, अपनी जो है विरासत बनाना है, विदेशों में अपना घर बनाना है और उनका कोई काम ही नहीं है। हाँ
क्या लगता है आप लोगों का जो चौहान समुदाय का वोट है वो आप लोगों के साथ है या दारा सिंह चौहान जी के साथ में है?
जी, आप लोग देखते होंगे महेंद्र चौहान, दो महेंद्र चौहान, कल जो थी मीटिंग काली कछा कौन है यहाँ पर काछी कला में, काछी कला में कम से कम 10,000 से ऊपर जो है चौहान बिरादरी आई थी और 10,000 कम नहीं होता है। और 10,000 चौहान बिरादरी आकर ये साबित कर दिया है कि इस बार जो है आजमगढ़ का भगोड़ा और बनारस का ठग, ये लोगों को भगा दिया जाए। और यहाँ की जनता भी बच्चों बच्चों से जाकर पूछ लीजिए, चप्पे चप्पे पर पूछ लीजिए, गली गली में पूछ लीजिए और हर इंसान से पूछ लीजिए, सबका एक ही नाम है, माननीय श्री sudhakarsingh, समाजवादी पार्टी, चुनाव निशान साइकिल।
हाँ, ओम प्रकाश राजभर जी कह रहे हैं कि अगर हम जिसका समर्थन दे देते हैं वो चुनाव जीत जाता है, तो कहीं न कहीं वो भी लग गए हैं दारा सिंह चौहान को चुनाव को जिताने के लिए। ऐसे में सपा बाजी मार पाएगी या नहीं मार पाएगी?
ओम प्रकाश राजभर के पार्टी में मैं रहा हूँ, प्रदेश महासचिव रहा हूँ उस पार्टी में।
हाँ
और ओम प्रकाश राजभर जी तीन तरह की बात करते हैं, एक तरह की कभी बात नहीं करते हैं, कभी अपने जबान को जो है स्थिर नहीं रखे, वो केवल बराबर जो है फिसलते रहते हैं। कब क्या किसको कह देंगे ये कोई जो है गारंटी नहीं है। उनका दर्जा जो है तेगलवा बाबा का दर्जा है।
हाँ,
तेगलवा बाबा जो बिहार का था, ठीक तेगलवा बाबा, और वही नहीं, अरुण जी भी दोगलवा बाबा, अरविंद जी भी दोगलवा बाबा। ये लोग क्या किसको कह देंगे, किसको कहाँ भेजे। अच्छा आप बता दीजिए, bjp में गए हैं ना, हाँ, पूरे जो है bjp वालों को गाली दे रहे थे। खोल कर दिखा दे रहा हूं, रुक जाइए, अभी एक मीडिया के सामने मैं खोल कर दिखा दे रहा हूं किस तरह से ये जो है गाली दे रहे हैं। ये गाली देते हैं, आपसे मैं क्या बताऊं, इनकी गाली जो है आप पूरा दर्शक भाई सुन लें। देखिए इनकी गाली है,
जिस प्रकार से ओम प्रकाश राजभर का लगातार जो विवादित बयान आता है उसको ये दिखाना चाहते हैं।
देखिए देखिए देखिए
मिल जाकर भाजपा का नेता जूता निकाल करके उसको 10 जूता मारो कि तुम नहीं।
जो है जबान फिसला हुआ है, इनको तेगलवा बाबा का दर्जा दिया गया है। ये जो है बराबर कहता है कि मैं असल का, मैं जो है सफाई भेज दूंगा, मैं जो है क्या नाम है जोगी जी को जो है गोरखपुर भेज दूंगा, मठ पर भेज दूंगा। देश का सबसे बड़ा एंकर ने पूछा था, सबसे बड़ा एंकर ने पूछा था कि आप जो है माननीय ओम प्रकाश राजभर जी, आप बराबर जो है गलत क्यों बोलते हैं? आप कहते हैं कि मैं अखिलेश जी को सफाई भेज देंगे, आप कहते हैं कि मैं जोगी जी को जो है मठ पर भेज दूंगा, क्या आपको जो है शर्म नहीं आती है कहने में? तो ये कहे कि नहीं शर्म नहीं आती, क्या आप जो है बेशर्म है? तो ये कहे हैं कि मैं जो है बेशर्म हूं। कहें कि नहीं कहें?
हाँ, कहे नहीं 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 दिखाइए मत।
कहे तो मैं दिखा दूं अभी, बोलिए। हाँ
अभी केशव प्रसाद मौर्य की यहाँ पर रैली थी, उन्होंने अपने रैली से वो बोल रहे थे कि समाजवादी पार्टी अब समाप्तवादी पार्टी बनने जा रही है, मतलब अब पूरे यूपी में एक भी सीट नहीं निकाल पाएगी।
अभी और बोलिएगा।
क्या आप लोगों की जो मेहनत है, आप लोगों को लग रहा है कि घोसी में विजय पताका फहर पाएगा या नहीं फहर पाएगा?
देखिए मैं बता दे रहा हूं, 2024 में भी समाजवादी पार्टी जिसके राष्ट्रीय अध्यक्ष युवाओं दिल के धड़कन पूर्व जो है मुख्यमंत्री अखिलेश सिंह यादव जी, ये 24 में भी लाठी गाड़ कर रहेंगे और 27 में जो है उत्तर प्रदेश की सरकार बनाएंगे और उत्तर प्रदेश में एक मुख्यमंत्री बनेंगे।
हाँ हाँ,
और यहाँ जो है sudhakarsingh, मैं 51,000 नहीं मैं कहना चाहता हूं, आज आपको बता देता हूं, लाखों वोट से sudhakarsingh cycle से जीत कर जाएंगे। मैं सभी जो है दर्शक भाइयों से यही कहना चाहता हूं कि 5 तारीख को साइकिल के ठीक सामने अपना जो है बटन दबाकर साइकिल पर जो है आप लोग वोट करें और जो है अपने जो है लाल, अपने बेटा जो है घोसी के बेटा को, अपने घर के बेटा को जिताकर उत्तर प्रदेश के पंचायत में भेजे। मैं यही कहना चाहता हूं।
क्या नाम हो भैया आपका, क्या कहना चाहते
इंजीनियर अभिषेक यादव नाम है, आजमगढ़ का रहने वाला हूँ। समाजवादी डिजिटल फोर्स का मैं कार्यकर्ता हूँ।
हैं? आजमगढ़ से आप चले आए, आजमगढ़ से आप चले आए, रुकिए।
हाँ, निश्चित तौर पर मैं आजमगढ़ से आया हूँ और एक तरफा चुनाव है। यहाँ माताओं, बहनों, नौजवान, किसान, पिछड़ा, दलित, शोषित, वंचित, हर वर्ग के लोग मन बना चुके हैं। ये लड़ाई दूसरे तरह की है। जनता के नेता sudhakarsingh जी हैं, हर सुख दुख में लोगों के उपलब्ध रहते हैं। आज घोसी की जनता ऐसे नेता को चाहती है कि वो कहीं भी किसी भी समय बुला सके और उनसे मिल सके, उनसे समस्याओं का समाधान।
कितने गांव में प्रचार के लिए आप गए?
निश्चित तौर पर मुझे 3 सेक्टर मिला कोपागंज का और मैं 3 सेक्टर में ही रह रहा हूँ अपने सेक्टर में। और निश्चित तौर पर शहर का जो सेक्टर है तीनों, कोपागंज मध्य, उत्तरी और दक्षिणी, ये पूरी तरह से 100% 90% वोट समाजवादी पार्टी को जाता हुआ नजर आ रहा है। जी निश्चित तौर पर।
क्या नाम हुआ आपका?
इंजीनियर अभिषेक यादव। और बता दूं आपको, एक तरफ भारतीय जनता पार्टी के लोग हैं जो एनडीए गठबंधन के रूप में हैं, जो लोकतंत्र के लुटेरे हैं, नौजवान के हकों के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, संविधान का शोषण कर रहे हैं, संविधान के साथ कुठाराघात कर रहे हैं, और दूसरे तरफ महिलाओं के साथ उत्पीड़न हो रहा है। और मैं आपको बता देना चाहूँ, दूसरे तरफ समतामूलक समाज बनाने वाले अखिलेश यादव जी के रास्ते पर चलने वाले, डॉक्टर राम मोहन लोहिया के रास्ते पर चलने वाले, डॉक्टर अम्बेडकर के रास्ते पर चलने वाले समाजवादी लोग हैं। ये लड़ाई दो तरह की है। आज महंगाई की मार है, बेरोजगारी का आलम झेल रहे हैं लोग, किसान आत्महत्याएं कर रहे हैं।
क्या कहोगे, क्या कहोगे नवरत्न?
जाते हैं ना, बहुत तैयारी है।
आज क्या क्या तैयारियां हैं? हाँ, कहाँ निकल रहे हो, किस क्षेत्र में निकल रहे हो?
अभी चल रहे हैं, देख रहे हैं क्षेत्र में भी चलने वाले हैं।
हाँ हाँ, क्या जनता से क्या निकल कर आ रहा है, क्या लग रहा है, कितने वोट से sudhakarsingh जीत रहे हैं?
70,000 थे, 70,000 एकदम एकदम
हाँ, 70,000 से। हाँ, और बहुत अच्छा है।
बहुत अच्छा।
तो ये देख सकते हैं नवरत्न जी हैं जो लगातार अपने बेबाकी अंदाजों से वायरल होते रहते हैं। चलिए मिलते हैं फिर से आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में और एक नई खबर के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। जय हिंद।